सिंट्रल दिल्ली की एलिन जेपी कॉलनी में एक नर्स की धरदनाख तरीके से हत्या कर दी गई नर्स की लाश बाथरूम से मिली उसकी गर्दन पानी से भरे टब में डूबी भी थी इस घटना पर हत्या के बाद लूट की भी आशन का जाहिर की जा रही है शनिवार रात एलन जेपी कॉलोनी के स्टाफ क्वार्टर्स में उस वक्त संसनी फैल गई जब एक नर्स की निर्वस्त्र लाश पानी के टब में डूबी मिली नर्स हर्याना के जिला सोनी पत के एक खरखोता की रहने वाली थी 1994 से एलन जेपी अस्पताल में नर्स थी सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस के अलाधिकारी पहुँचके पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर हत्यारे की तलाश शुरू कर दी है हर श्रनिवार को नर्स अपने घर जाते थी लेकिन इस बार नहीं गए घरवालों ने संपर किया तो फोन भी नहीं उठाया जब उसके भाई ने क्वाटर पर आकर देखा तो उसकी गरधन पानी के टब में डूबी मिली और घर का सामान भी बिखरा पड़ा था इस कॉलोनी में नर्स की हत्या का ये दूसरा मामला है पुनीच शर्मा तिल्ले आज तक